मध्यप्रदेश का भिंग जिले को रिशियों की तपो भूमी भी तही जाती है रिशियों की इस भूमी में आज कई प्राचीन मंदर मौझूद है जो यहां के भक्तों के आस्था का केंद्र बना हुआ है इन्ही में से एक ऐसा भी मंदर जहां हनुमान जी हर नए नए रूप में भक्तों को दर्शन देते है आस्था से जुड़ा इस मंदर पर मंगलवार के दिन काफी संख्या में भक्त पहुँचते है हनुमान जी से अपनी मननत मांगते है भिन जिले के अटे रोड पर सबसे प्राचीन मंदर को बड़े हनुमान जी के नाम से जाना जाता है एहम बात यह की यहां मंगलवार को हनुमान जी का अलग-अलग रूप में श्रिंगार देखने को मिलता है आज मंगलवार के दिन हनुमान जी एक अलग रूप में भक्तों को नजर आए पिछली बार डॉक्टर के रूप में श्रिंगार किया गया तो इस बार दूलहे के श्रिंगार कर उन्हें सजाया गया है इससे पहले श्रिव जी का रूप धारण कर लोगों को दर्शन दिये थे मंदर के पुजारी पुजारी सत्यम विवेदी का कहना है बड़े हनुमान जी का मंदर काफी प्राचीन है जो भक्त इस मंदर में हनुमान चालीसा का पाथ पाँच मंगलवार को लगातार करता है उनकी मनोकामनाएं पूरी होती है भिंग जिले का प्रचीन हनुमान जी के मंदर में भक्तों की काफी आस्था है यहां सबसे अधिक भीड रहती है इस मंदर पर हर मंगलवार को श्रिंगार किया जाता है इस बार हनुमान जी का दूले के श्रिंगार करके अपने भक्तों को दर्शन दे रहे हैं अगर आप भी बड़े हनुमान जी मंदर पर जाकर हनुमान जी के दर्शन करना चाते हैं डॉट अलगलग रूप में तो आप भिन शहर के नवादा रोड पर नवादा के पास में बने बड़े हनुमान जी का प्राचीन मंदिर पर मंगलवार के दिन जाकर उनके अलगलग रूप में दर्शन कर सकते हैं